सो जी स्वागत है आपका एक और वीडियो के अंदर। और फिलहाल जो ये दो चाबियाँ आप मेरे हाथ में देख पा रहे हो, ये चाबियाँ हमारी बिलोंग करती हैं इस प्रोडक्ट को। ये है आपके सामने 2024 Mahindra XUV 3xo। ये इसका ax5 diesel manual variant है जो कि आपको कॉस्ट करता है almost 12.09 lakh rupees ex showroom Delhi Faridabad के अंदर। अब इस प्राइस पॉइंट पे चीज़ें क्या क्या मिल जाती हैं इस गाड़ी के अंदर, उन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे। उससे पहले अगर आप प्लान कर रहे हो महिंद्रा का कोई भी प्रोडक्ट फरीदाबाद से देख रहे हो या फिर फरीदाबाद के आसपास से देख रहे हो, तो आपकी स्क्रीन के ऊपर नंबर है, आप बेझिझक कॉल कर सकते हो इस नंबर के ऊपर अच्छी से अच्छी डील, अच्छे से अच्छे ऑफर्स के लिए और इस गाड़ी के रिगार्डिंग मेनली। बाकी क्या क्या चीज़ें मिलती हैं उनकी बातचीत करेंगे। तो आप मुझे पहली चीज़ ये बताओ कि इसकी लुक्स आपको कैसी लग रही है, फर्स्ट इंप्रेशन क्या है आपकी नज़र में। तब तक हम बात करते हैं इस गाड़ी की चाबी के बारे में। तो ये कुछ इस तरीके की यहाँ पे आपको चाबी देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे कंट्रोल्स की बात करें तो डोर्स को लॉक करने के लिए बटन है, अनलॉक करने के लिए बटन है और बूट को अनलॉक करने के लिए बटन है। फिजिकल की भी आती है बट ये अपना इमरजेंसी केस के लिए। सेकेंडरी की भी आप देखोगे तो सेम है, सेम कंट्रोल्स के साथ है। सो, ये थी इसकी चाबियाँ। बाकी अभी एक एक करके चीज़ों की बात करें तो ये इसके डायमेंशन है आपकी स्क्रीन के ऊपर देख लेना क्या लंबाई ऊंचाई चौड़ाई है इसकी। फ्रंट से आप देखोगे तो डीआरएल्स वगैरह ये सब आपको देखने के लिए मिलती है। सिंगल प्रोजेक्टर यूनिट मिलती है वाइट लाइट के साथ। नीचे वाला कॉलम जो है वो आपको खाली मिलेगा। सामने से एकदम ग्लॉसी ब्लैक ग्रिल मिलती है अपना क्रोम के स्टेप्स के साथ। यहाँ पे महिंद्रा का नया वाला लोगो है और काफ़ी ग्लॉसी पैनल है ये। और जो ये डीआरएल्स आप देख रहे हो, इन्हीं के ऊपर वाले पार्ट में आपको इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट भी देखने के लिए मिल जाती है। ये पूरा एरिया इसका एयर इनटेक के लिए और यहीं पे आपको नंबर प्लेट की प्लेसमेंट भी देखने के लिए मिलेगी। नीचे की क्लैडिंग वगैरह की बातचीत करें तो अच्छा खासा रेशियो इस गाड़ी के ऊपर आपको देखने के लिए मिलता है और थोड़ा डिज़ाइन भी यहाँ पे चेंज हुआ है गाड़ी का। और यहाँ पे एमआरएफ के टायर्स हैं, टायर्स वगैरह की बातचीत करें तो टायर सेक्शन की बात करें तो two zero five sixty five R sixteen के कुछ ऐसे आते हैं मशीन कट अलॉयज। यहाँ पे आप देखोगे आगे और पीछे आपको डिस्क ब्रेक ही देखने के लिए मिलती है। काफ़ी बड़ी सी लगती है अगर आप फ्रंट की प्रोफाइल से गाड़ी को जज करते हो तो। बाकी ग्लॉसी ब्लैक अपने ओ आर एम्स इंडिकेटर्स के साथ देखने के लिए मिल जाते हैं। ऊपर की साइड सनरूफ भी आती है बेसिक सी, और अगर इसके अपर वेरिएंट्स में आप जाओगे तो एकदम प्रॉपर पैनोरामिक सनरूफ का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। मस्कुलर ये पहले भी लगती थी, आज भी एज इट इज़ वो जो मस्कुलरिटी है इसकी आज भी बरकरार है। यहाँ अपना लेफ्ट साइड से डलेगा गाड़ी के अंदर डीजल, पीछे भी आप देख सकते हो यहाँ पे डिस्क ब्रेक की प्लेसमेंट आपको देखने के लिए मिल जाती है। बाकी जो सबसे अच्छी चीज़ लगी मुझे इसके टेल लैंप्स थे, बढ़िया लग रहे थे कनेक्टेड। ऊपर की साइड यहाँ पे देखोगे तो रूफ रेल्स आपको मिल जाती हैं जो कि ग्लॉसी ब्लैक है। नॉर्मल एंटीना की प्लेसमेंट दी हुई है, स्पॉइलर है, डुअल टोन स्पॉइलर है। नीचे की साइड ग्लॉसी बैक पार्ट्स भी आपको मिल जाते हैं। अपना स्टॉप लैम्प, डिफॉगर, वाइपर सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलता है। रियर वाइपर भी यहाँ पे है और बढ़िया से टेल लैम्प्स हैं, ये आप देखोगे कनेक्टेड हैं और अच्छे लगते हैं देख। वीडियो में जस्टिस नहीं होती हैं ये चीज़ें। बाकी यहाँ पे महिंद्रा का लोगो है, XUV 3xO की बैजिंग मिल जाती है, नीचे रिफ्लेक्टर्स वगैरह हैं और इन्हीं के नीचे थोड़ा सिल्वर ट्रीटमेंट आपको देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आप देखोगे तो नंबर प्लेट लाइट जो है वो भी आपको वाइट मिलती है। दो पार्किंग सेंसर्स हैं और यहाँ पे वाइट नंबर प्लेट लाइट है और रिवर्स कैमरा की प्लेसमेंट भी आपको मिल जाती है। सो, ये है इसकी रेयर प्रोफाइल, एक बार देख लो और एक बार दूसरी साइड से भी आपको दिखा देता हूँ। ये आप देख लो कुछ इस तरीके से हैं चीज़ें।
यहाँ पे proper X U V three X O mention है, ये अपने रिफ्लेक्टर्स वगैरह, और ये इधर साइड से कुछ ऐसी दिखेगी। बाकी यहाँ पे एक मैग्नेटिक बटन आती है, जिसे प्रेस करोगे तो बूट आप अपना एक्सेस कर सकते हो कुछ इस तरीके से। और जो बूट स्पेस है इसको थोड़ा और इंक्रीज़ किया गया है इस बार, जो कि अब आपको देखने के लिए मिलती है 364 लीटर्स की। और ये है जी सारी चीज़ें, सिक्सटी फोर्टी का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, लेआउट्स मिल जाते हैं, पार्सल ट्रे जो है वो नहीं आती है यहाँ पे। और इसी के नीचे आपको मिलेगा स्पेयर व्हील, जो कि अगेन एक स्पेस सेवर टायर रहने वाला है। और टूल किट वगैरह जो है वो सारी चीज़ें आपको इसी के साथ ही देखने के लिए मिल जाती हैं। बाकी सही है, थोड़ा बहुत इंक्रीज़ हुआ है बूट स्पेस, क्योंकि एक बड़ी प्रॉब्लम थी ये X U V three double O के अंदर बूट स्पेस, जो कि अपने कॉम्पिटिशन से काफ़ी कम था। बाकी थोड़ा बहुत इंक्रीज़ कर दिया, एक अच्छा इम्पैक्ट मेरे हिसाब से आना चाहिए। बाकी ये थी सारी चीज़ें। और अभी चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर में, और इंटीरियर की बातचीत करते हैं कि इंटीरियर में क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। बाकी आप एक बार और देख लो उसकी साइड प्रोफाइल। यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर की प्लेसमेंट आपको मिलती है ड्राइवर साइड डोर पे ax5 वेरिएंट के अंदर। डोर ट्रिम्स की बातचीत करें तो बेज एंड ब्लैक का वही शानदार सा कॉम्बिनेशन है यहाँ पे। सिल्वर कलर का यहाँ पे डोर लिवर है, ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। स्पीकर है, चारों पार विंडोज़ हैं, ड्राइवर साइड विंडो जो है वन टच अप डाउन आपको मिलती है। और यहाँ पे सॉफ्ट टच मिल जाता है, ग्लॉसी पैनल है, नीचे की साइड बोतल होल्डर्स आपको मिल जाते हैं, और यहाँ पे रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट भी दी हुई है। सीट्स की बातचीत करें तो six way manual adjusted seat है ये, और यहाँ पे एयरबैग के टैग्स भी आपको मिलते हैं। बट ये सीट जो है ये फैब्रिक की आपको मिलेंगी इस वेरिएंट के अंदर खास तौर पे। बाकी यहाँ पे और कंट्रोल्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि आइडियल स्टार्ट स्टॉप वाली बटन और लाइट लेवलिंग डायल, यही एक चीज़ है। नीचे की साइड तीन पेडल्स हैं, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे बोनट खोलने का लेवर है साइड में, ये आप देख सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे अपना फ्यूल खोलने के लिए लेवर दिया हुआ है अलग से। बाकी अभी गाड़ी के अंदर चलते हैं और एक एक करके जो अंदर चीज़ें चेंज हुई उनकी बातचीत हम करते हैं। सो ये कुछ इस तरीके का स्टीयरिंग व्हील आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे एक इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन आती है, जिसे आप एक बार प्रेस करोगे तो अपना इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑन हो जाता है, और सेकंड टाइम ऑन करने पे क्लस्टर वगैरह सब कुछ यहाँ पे ऑन हो जाता है। बट मैंने एक बार पहले प्रेस कर ली थी तो ये एक बार प्रेस करने पे ऑन हो चुका है। काफ़ी शानदार सा डिजिटल क्लस्टर यहाँ पे मिलता है, मतलब इस चीज़ में कमी नहीं छोड़ी है कंपनी ने एक परसेंट भी। जो अपना X U V seven double O के अंदर आपको क्रिस्प सी डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है, सेम वही चीज़ यहाँ पे, जो कि सभी फीचर्स आपको दिखाएगी, जैसे कि टी पी एम एस वगैरह, seat belt reminder, air bag reminder, और जितनी भी चीज़ें गाड़ी से रिलेटेड हैं, डोर वगैरह कौन सा खुला हुआ है, पैनल अपनी जो सनरूफ है वो भी खुली हुई है वो भी आपको बता देती है। इधर की साइड अपने वाइपर्स के कंट्रोल है, यहाँ पे हेडलैम्प्स और इंडिकेटर्स के कंट्रोल मिलते हैं, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आते हैं यहाँ पे। स्टीयरिंग की बात करें तो fully leather wrap steering wheel आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि इन हैंड फील गजब की दे रहा था भाई, इसमें कोई कमी नहीं है। बाकी यहाँ पे मीडिया के कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं। इधर की साइड अपने क्रूज कंट्रोल और जो सामने अपने क्लस्टर है उसके कंट्रोल्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। बीच में महिंद्रा का लोगो है, एयरबैग का आपको टैग मिल जाता है, अपना टिल्ट ऑप्शन के साथ मिलता है अपना स्टीयरिंग व्हील, टेलीस्कोपिक ऑप्शन नहीं है यहाँ पे। बाकी इल्यूमिनेशन आप देख सकते हो बटन्स के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाती है, अच्छी लगती है देखने में, और फील जो है गाड़ी की डेफिनेटली चेंज हो चुकी है, तो कंपेयर नहीं कर सकते हम पहले वाली से इसको। ऊपर की साइड देखोगे तो एक बेसिक सी सनरूफ आती है, बाकी इसके अंदर अब ऑप्शन दे दिया है महिंद्रा ने, आप पैनोरामिक सनरूफ भी ले सकते हो इससे अपर वेरिएंट में। यहाँ पे वैनिटी मिरर है लाइट्स के साथ।
यहाँ पे सनग्लास होल्डर की प्लेसमेंट आपको मिल जाती है और यहाँ पे येलो कलर की काफ़ी ब्राइट सी लाइट आपको मिलती है। और यहाँ पे आप बीच में देखोगे तो सनरूफ के कंट्रोल्स भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। और यहाँ पे माइक की प्लेसमेंट है, इधर की साइड देखोगे तो कुछ नहीं मिलता आपको, बट मटेरियल जो है काफ़ी सॉफ्ट था यहाँ पे। बाकी एक मैनुअल डिमिंग I R भी है। और अभी बात करें गाड़ी के डैशबोर्ड के बारे में तो लेआउट जो है डेफिनेटली चेंज हुआ है और गाड़ी अच्छी भी लगती है इंटीरियर वाइज। बाकी यहाँ की बातचीत करें तो ये है एक बड़ा अपग्रेड, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है 10.24 इंचेस की टच की इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ आएगी। फिजिकल नॉब्स एंड बटन्स यहाँ पे आपको मिल जाते हैं अपना प्रैक्टिकल यूज़ के लिए। बाकी नीचे की साइड एसी वेंट्स हैं और इनसे थोड़ा नीचे की साइड आओगे तो आप अपने डिफॉगर के control, passenger airbag reminders, hazard light की button, traction control, steering modes, ये सब आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। बाकी नीचे की साइड और आते हो तो यहाँ पे आपको टू जोन एसी देखने के लिए मिल जाता है। और ये इससे नीचे जितनी भी बटन्स आप देख रहे हो जिनके अंदर लाइट जल रही है, ये सभी अपना एसी से रिलेटेड कंट्रोल्स यहाँ पे आपको दिए हुए हैं। और मोस्टली चीज़ें जो है अपना डैशबोर्ड पे आप देखोगे जो ब्लैक हैं वो एकदम ग्लॉसी ब्लैक दी हुई है, मतलब देखने में अच्छी लगती हैं। बाकी थोड़ा मेंटेन आपको इनको करना पड़ेगा। एक यूएसबी पोर्ट यहाँ पे है, वायरलेस चार्जर है, सिक्स स्पीड का मैनुअल गियर लीवर कुछ इस तरीके का यहाँ पे दिया हुआ है। अपना कप होल्डर्स यहाँ पे मिल जाते हैं और मैनुअल हैंड ब्रेक कुछ इस तरीके की आती है। आर्म रेस्ट है जो कि फुल्ली लेदर रैप था और यहाँ पे आप देखोगे तो अच्छी खासी स्पेस यहाँ पे मिल जाती है, मतलब प्रैक्टिकल स्पेस आप इसको कह सकते हो। ये ट्रिम थोड़ी यहाँ पे चेंज हुई है, ये पार्ट भी ग्लॉसी हो चुका है और अच्छी डीप स्टोरेज मिलती है आपको ग्लो बॉक्स के अंदर भी। और बात करें गाड़ी के ट्रिम्स के बारे में और फिट एंड फिनिश के बारे में तो इसके मामले में एक प्लस पॉइंट इस बार महिंद्रा को देना पड़ेगा, मतलब गाड़ी देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रही थी। अभी चलते हैं पीछे, पीछे क्या स्पेस है क्या कंट्रोल है उनकी बातचीत हम एक बार कर लेते हैं। सो अभी चलते हैं डायरेक्टली पीछे और पीछे की बातचीत करें तो यहाँ पे डोर पैनल सबसे पहले आप देख लो, यहाँ पे बेज एंड ब्लैक का सेम वही कॉम्बिनेशन है। यहाँ पे सिल्वर डोर लेवर है, स्पीकर है, पावर विंडो है, ग्लॉसी ट्रिम है, यहाँ पे प्रॉपर लेदर दिया हुआ है, सॉफ्ट टच बेसिकली, और यहाँ पे बोतल होल्डर वगैरह जो है वो आपको मिल जाता है। अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर की बातचीत करते हैं तो एक चीज़ जो आपको साथ के साथ फील होगी जब भी आप गाड़ी के अंदर बैठोगे वो ये कि सीट जो है काफ़ी कंफर्टेबल है। लेग रूम में कोई कमी नहीं थी, आगे वाली सीट मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्टेड थी, थाई रूम में कोई इशू नहीं था, पाँच नौ मेरी हाइट है। रेयर एसी वेंट्स आपको मिल जाते हैं, टाइप सी पोर्ट है और एक ट्वेल्व का चार्जिंग सॉकेट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे पॉकेट मिल जाती है आपको और इधर की साइड भी आपको पॉकेट देखने के लिए मिल जाती है। बाकी यहाँ पे देखोगे तो पीछे की साइड एक काफ़ी ब्राइट सी येलो लाइट आपको मिलती है, थोड़ा व्हाइट कलर की होती तो और अच्छी लगती है। बाकी ये लाइट्स भी काफ़ी ज़्यादा ब्राइट थी। सिक्सटी फोर्टी का ऑप्शन था यहाँ पे और आर्म रेस्ट भी था कप होल्डर के साथ। और यहाँ पे पाँच जो है एडजस्टेड हेड रेस्ट आपको दिए हुए थे पाँचों बंदों के लिए, यहाँ पे एक दो और ये तीन ग्रैब हैंडल्स कुछ इस तरीके के दिए हुए थे यहाँ पे जो कि ईजी फोल्ड होते थे। यहाँ पे अपना दोनों साइड हुक आपको मिल जाता है और यहाँ पे एयरबैग के टैग्स आपको मिल जाते हैं और सीट बेल्ट जो आप देख रहे हो ये हाइट एडजस्टमेंट के साथ आपको मिलती है। बाकी ये थी सारी चीज़ें। और अभी बात करते हैं गाड़ी के इंजन बे के बारे में कि इंजन कंपार्टमेंट में आपको क्या देखने के लिए मिल जाता है। सो ये है इसका 1.5 लीटर्स का टर्बोचार्ज डीजल इंजन जो कि आपको डेवलप करके देता है ऑलमोस्ट 115 bhp, 300 Nm का टॉर्क आपको इस इंजन के साथ देखने के लिए मिल जाता है। और एक लीटर डीजल के अंदर कंपनी क्लेम करती है 20.6 kmpl की माइलेज और ये एक three cylinder turbocharge diesel engine है। और ये है आपके सामने पूरा engine bay, neat and clean और काफ़ी भरा भरा सा आपको देखने में लगेगा और काफ़ी थ्रिलिंग पावर के साथ भी ये आता है। बाकी ये था इंजन बे और एक सेकंड इसको कर लेते हैं बंद। और हाँ, यहाँ पे आप देख लो इंसुलेशन पैडिंग भी आपको देखने के लिए मिल जाती है।
बाकी ये थी आपके सामने 2024 Mahindra XUV 3xo ax5 diesel manual। क्या ख्याल है इस गाड़ी के बारे में मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताना। इसको देख के आपके दिमाग में फर्स्ट इंप्रेशन क्या आया वो भी मुझे आप कमेंट्स बताना। और ये फेसलिफ्ट आपको कितना अच्छा लगा और आपको अब भी इस गाड़ी के अंदर किस चीज़ की कमी फील हो रही है वो चीज़ भी आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताना। बाकी हम फिर मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बताना कमेंट्स में इस गाड़ी को लेकर आपके ओपिनियंस क्या हैं और आगे भी शेयर जरूर कर देना वीडियो को। तब तक के लिए बाय बाय।